Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों आज इस वीडियो में इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर रखा है, आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे 1414 pens were distributed equally among students of class 7th, 8th, 9th and 10th. Each class consists of equal number of students. If each student got 6 pens and 94 pens remained undistributed, how many students were there in each class? तो यहाँ पे दोस्तों हर एक class में कितने students हैं हमें ये पता करना। टोटल 4 class से 1414 pens हैं, उसमें से 14 पेन बच जाते हैं डिस्ट्रीब्यूट होने में और 6-6 पेन सभी बच्चों को आ जाते हैं। तो चलिए हाँ, तो लिख लेते हैं यहाँ पे टोटल पेन कितने, 1414, डिस्ट्रीब्यूट कितने हुए 1414 माइनस 94, क्योंकि 94 बच गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो 1320 टोटल डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं। तो 4 class से 1320 पेन डिस्ट्रीब्यूट हुए। तो 4 class से चारों क्लासों में बराबर बराबर गए, जैसे कि इन्होंने बोला कि बराबर बच्चे हैं, बराबर पेन मिले सबको, तो पेन भी चारों क्लासों में बराबर बराबर गए। तो 1320 को हम 4 से डिवाइड कर देंगे, ये आ जाएगा 330। तो इसका 330 के आगे Each class गेट मतलब गॉट, आप कुछ भी बोल सकते हो, हर एक class को कितने पेन मिले, कितने मिले, 330 पेन मिले। ठीक है दोस्तों, 1320 पेन डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं टोटल। 4 से डिवाइड कर दिए क्योंकि टोटल 4 class हैं, तो हर एक class में कितने पेन गए, 330 पेन गए। तो अभी हमें पता करना है कि स्टूडेंट हर एक class में कितने हैं, तो 330 एक class में जो पेन गए हैं उनको हम 6 से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि सभी बच्चों को 6 से पेन मिले हैं। तो ये आ जाता है हमारा 55। कहने का मतलब यहाँ पे 55 students हैं हर एक class में। आप 55 को 6 के साथ मल्टीप्लाई करोगे, 55 students है, हर एक को 6 से पेन मिले हैं, तो 55 को 6 से मल्टीप्लाई करोगे ये आ जाएगा 330। टोटल class में 330 पेन डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं। उम्मीद है दोस्तों समझ आ गया होगा। सिंपल था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।